कि बीमारियों ने अपना स्वरूप बगल दिया है। उत बीमारियां जो पहले लुप्त हो गई थी वो दुबारा से आ गई है। जैसे जैसे अर्बिनाइजेशन हो रहा है। गाउं खतम हो रहे हैं। पशु शहर में आ रहे हैं। तो पशु की बीमारियां मनुश्यों में आ रही है। लाइफ स्टाइल चेंज हो रहे हैं। पॉलूशन, स्मॉग, फॉग इस वज़े से अलर्जी अस्तमा बढ़ा है। इस तरह की CME's Conference का मकसद यह होता है कि प्रैक्टिशनर जो बहुत बिजी हैं। उनके पास साल में एक या दो दिन कुछ नया सीखने के लिए होते हैं। तो यह अच्छा प्रेट्सवार में नई अपडेट्स देने का। और बहुत सी चीजें जो उन्होंने जो रिसेंट चेंजेंगें जो उन्होंने अपने एक्जाम में नहीं पढ़ी होंगी उनकी एक जयलक लेने का। जहां पर पेरेंस को लव के साथ में की करनी चाहिए या अलिमिनेशन भी उनको समझाना चाहिए या निगोसियेशन स्किल लाइफ के कोपिंग स्किन्स बताने चाहिए। वहां पर हमारा एक फ़र बड़ा गैस चाहिए। जिस वजह से ये बच्चे अपने आसपड़ोस के बच्चों से या मीडिया से कुछ गलग से सीच रहे हैं। उस्साहता है। उनके आक्शन में रिबिलियसनेस है। कई कीजों में जूर्जबदर्श्टी करने हैं। यहां तक कि हमारे समाज में आजकल हम देख रहे हैं। सेक्शुल अब्यूस बगएरा बहत बाड़ चुके हैं। यह सब एग्रेशन के चलते हम अब देख रहे हैं। कि इन बच्चों में सही मितरत्मिक चिजें आरे हैं। एस डॉक्टर्स हमारा यह करता प्याद है, हम इसमें इनकी मदद करें।